जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Chunnu GK centre पर। मैं राकेश कुमार राय उर्फ चुन्ना आपके लिए जीके जीएस का एक और प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूं, जो आपकी JSSC, BSSC, BPSC, railway, CTET, ठीक है, यूपी टेट, यूपीपीएससी, जितने भी तरह की PCS, जितने भी तरह के एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, SSC, CGL, MTS, CPO, steno, जितने भी तरह की सब परीक्षा के लिए इम्पोर्टेंट है। तो पूरा वीडियो देख के जाइएगा और आपको कितना जानकारी है 20 प्रश्नों में से 20 में से आप कितना मारिएगा हमको ये बता के जाइएगा। तो देखिए पहला सवाल, पहला सवाल ये रहा आपके स्क्रीन पर कि सकल घरेलू उत्पाद इसका मुद्रा मूल्य है। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा, अगर आप जानते हैं तो कमेंट करके हमको बताइएगा। इसका आंसर होगा ऑप्शन टू, एक वर्ष में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुएं और सेवाओं का। ठीक है, क्या होता है। चलिए अगला सवाल, निम्नलिखित में से किस बाजार संरचना में बदलदार मांग वक्र होता है? अगर आप जान रहे हैं तो आंसर दीजिए। ठीक है, इसका हो जाएगा ऑप्शन तीन, अल्पाधिकार। अल्पाधिकार बाजार की वह स्थिति है जिसमें कुछ उत्पादक का नियंत्रण रहता है। बदलदार मांग वक्र की अवधारणा के प्रतिपादक पॉल स्वीजी हैं, इसको भी याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल है निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? देखिए कौन सा जोड़ा सही नहीं है ये आपको बताना है। तो देखिए सही जोड़ा आपको बताना है, तो इसमें आपका हो जाएगा, देखिए प्रथम योजना उन्नीस सौ इक्यावन छप्पन ये सही था, ग्यारहवीं योजना दो हज़ार सात दो हज़ार बारह ये भी सही था, छठी योजना उन्नीस सौ अस्सी उन्नीस सौ पचासी ये भी सही था, लेकिन ऑप्शन टू गलत है। तीर्थ योजना कब हुई थी? तो तीर्थ योजना उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी। उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ में तीर्थ योजना हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है मर्डेका कप किस खेल से संबंधित है? मर्डेका कप, तो देखिए मर्डेका कप किस खेल से संबंधित है? तो मर्डेका कप आपका संबंधित है ऑप्शन टू हो जाएगा फुटबॉल से। मर्डेका कप स्वतंत्रता दिवस का सम्मान करने के लिए मलेशिया में आयोजित एक फुटबॉल टूर्नामेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्ष 2011 की जनगणना के नतीजों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा समूह साक्षरता के संबंध में तीन शीर्ष स्थानों पर अधिकार रखता है? तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीन। ठीक है, ऑप्शन तीन यानी केरल, लक्षद्वीप, मिजोरम। चलिए अगला सवाल देखते हैं। बीस का बीस प्रश्न मैं आपको बताऊंगा। बीस बीस प्रश्न में से आप कितना <clears throat> <coughs> सॉरी प्रश्न कर पाइएगा, ये हमको कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए अगला है कि राज्य में जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति किनके द्वारा की जाती है? जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर आप अगर जानते हैं तो कमेंट एक बार कर दीजिएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीन, राज्यपाल। चार नहीं होगा, तीन होगा, राज्यपाल। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतीस, दो सौ तैंतीस के अनुसार जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति, पद वृद्धि, छुट्टियों आदि के बारे में राज्यपाल को उच्च न्यायालय के परामर्श से कार्य करना होता है। चलिए, दिनार कहाँ की मुद्रा है, इस तरह का सवाल परीक्षा में पूछा जाता है। दिनार कहाँ की मुद्रा है? देखिए दिनार जो है कहाँ की मुद्रा है, तो दिनार आपका इराक की मुद्रा है। देखिए यह सेंट्रल बैंक ऑफ इराक द्वारा जारी किया जाता है और इसे, ठीक है, एक हज़ार फिल्स में उपविभाजित किया जाता है। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान इराक पर ब्रिटिश साम्राज्य का प्रभुत्व स्थापित हो जाने के कारण आधिकारिक रूप से भारतीय रुपया प्रचलन में था और वर्ष उन्नीस सौ बत्तीस में इसके स्थान पर दिनार देश में प्रचलित किया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी कल्याण राज्य का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उत्तरदायित्व क्या होता है? ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, आइए देखते हैं। ये हो जाएगा आपका ऑप्शन तीन, शोषण पर नियंत्रण। भारतीय संविधान के अनुच्छेद अड़तीस के द्वारा, अड़तीस के द्वारा राज्य की लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए उपयुक्त सामाजिक व्यवस्था की स्थापना करने का निर्देश दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उस नदी का नाम बताएँ जो पश्चिमी घाट से शुरू नहीं होती है। ठीक है, पश्चिमी घाट से शुरू नहीं होती, नहीं होती उस नदी का नाम बताना है। वो नदी है आपका बराक। दक्षिण भारत की तीन प्रमुख नदियां हैं, कृष्णा, गोदावरी और कावेरी का उद्गम स्थल पश्चिमी घाट से है। और बराक नदी दक्षिण असम क्षेत्र की एक प्रमुख नदी है जो कि मेघना नदी तंत्र का भाग है। वेगाई नदी भी पश्चिमी घाट से ही मदुरै के समीप से निकलती है, इसको याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे कौन सा राष्ट्रपति पहले आया और कौन सा बाद में, इस कालानुक्रम के अनुसार निम्नलिखित राष्ट्रपतियों के नाम क्रमानुसार लिखना है आपको। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन, एक मिनट देखते हैं, इसमें कूट दिया होगा, हाँ ये दिया हुआ है। चलिए इसका राइट आंसर मैं बता दे रहा हूँ। सबसे पहले जो आया था वो आया था आपका जाकिर हुसैन, फिर आपका आया था जस्टिस हिदायतुल्लाह, फिर फखरुद्दीन अली अहमद, फिर एपीजे अब्दुल कलाम। चलिए इसको आप नोट कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सी घटनाएँ कालानुक्रम में सही है? ठीक है, कौन सी घटनाएँ कालानुक्रम में सही है ये आपको पूछ रहा है।
थोड़ा छोटा करते हैं। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन एक, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, कैबिनेट मिशन प्लान। चलिए विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना, देखिए दोस्तों विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी आपका पालवंश के राजा धर्मपाल सात सौ तिरासी से आठ सौ बीस एडी में। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, धर्मपाल हो जाएगा इसका राइट आंसर। निम्नलिखित में से ऋग्वेद काल के दौरान किसकी जानकारी नहीं थी? तो देखिए ऋग्वेद काल के दौरान आपकी जानकारी नहीं थी खेती की, कृषि की। ऋग्वेदिक आर्य खानाबदोश थे यानी नोमैड थे और वे अपने भोजन के लिए, आर्थिक जीवन को के लिए मैंने एक स्थान से दूसरा स्थान पर जाते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित का मिलान करना है, मिलान करना है आपको, तो मैं मिला देता हूँ। पल्लव हो जाएगा आपका सिंह विष्णु, ठीक है, चालुक्य हो जाएगा पुलकेशिन टू, टू नहीं वन हो जाएगा, राष्ट्रकूट हो जाएगा आपका दंती दुर्ग और हाइलासस हो जाएगा आपका विष्णुवर्धन, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अबुल फजल ने लिखा है, अबुल फजल ने क्या लिखा है? तो अबुल फजल की कृति का नाम देखते हैं हम लोग, यहाँ होगा। चलिए आगे आइए, अबुल फजल, अबुल फजल की कृति का नाम हो जाएगा अकबर नामा, याद रखिएगा अकबर नामा, आईने अकबरी। अबुल फजल अकबर के नौ रत्नों में से एक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान कब लागू हुआ? तो भारतीय संविधान लागू कब हुआ ये आपको बताना है। तो ये आपका 26 जनवरी उन्नीस सौ उनपचास को लागू हुआ। चलिए अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य मनुष्य द्वारा किया जाने वाला है जो पारिस्थितिकी संतुलन में बाधा डालता है? तो देखिए इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीन, लकड़ी काटना। ठीक है, लकड़ी काटने में पारिस्थितिकी संतुलन में बाधा पहुंचता है क्योंकि इससे पेड़ों की संख्या कम होती है। चलिए अट्ठारह नंबर सवाल है, यूपीएससी का विस्तृत रूप क्या है? यूपीएससी का फुल फॉर्म, तो यूपीएससी का फुल फॉर्म होता है आपका यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, यानी संघ लोक सेवा आयोग, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। चलिए उन्नीस नंबर सवाल है, भारत के कितने राज्यों से समुद्र तट रेखा संलग्न है यानी जुड़ी हुई है? तो देखिए ये हो जाएगा आपका ऑप्शन तीन, ठीक है, भारत के नौ राज्यों से। कौन कौन? तो गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, केरल, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, ये समुद्र तट रेखा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसके द्वारा सीमांकित की गई है? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीन, रेडक्लिफ लाइन। चलिए आगे बढ़ते हैं।
भारत में एक रुपया का नोट और सिक्का एवं पचास पैसा का सिक्का किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो देखिए, एक रुपया का नोट और सिक्का एवं पचास पैसा का नोट और सिक्का जारी किया जाता है आपका केंद्र सरकार द्वारा। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल था। भारत में पनडुब्बी ने में जलवा जल यात्रा करने वाले पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत में पनडुब्बी में जल यात्रा करने वाले पहले राष्ट्रपति थे आपका डॉक्टर एपीजे अबुल अब्दुल कलाम। ठीक है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने तेरह फरवरी दो हज़ार छः को ये यात्रा की थी। चलिए, सतीश धवन स्पेस सेंटर कहाँ स्थित है? तो सतीश धवन स्पेस सेंटर आपका स्थित है श्रीहरिकोटा में, यानी ऑप्शन चार हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अंतिम सवाल है कि आई I F A का पूरा अर्थ क्या है? तो आई I F A का पूरा अर्थ हो जाएगा आपका option two, option two international Indian film academy. तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा? ये 24 प्रश्न आपके जीवन को बदल सकता है, इसलिए पूरा वीडियो को बार बार देखिएगा, दस बार देखिएगा, ताकि आपको <clears throat> ठीक है पूरा फायदा हो सके। तो फिर मिलते हैं इसके अगले पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।